आज पढ़ेंगे अपना लोग what is English grammar. इससे पहले भी बहुत सारे सब्जेक्ट अपना लोगों ने पढ़ लिया, बहुत सारे बहुत सारे चीज़ों को अपना लोगों ने समझा, परखा। दोस्तों आज इस चीज़ को इतना अच्छा से पढ़ेंगे English grammar को कि आज के बाद यहाँ पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यह सिर्फ डीएलएड वाले बच्चों के लिए नहीं है, आपके घर में अगर कोई छोटा बच्चा भी है उनको भी ये वीडियो आप ज़रूर शेयर कीजिए। English grammar आज बेसिक से अपना लोग जानने का कोशिश करेंगे, इसलिए इसको हम बोलते हैं आज basic English grammar, जिसमें पढ़ेंगे what is English grammar, कि English grammar क्या होता है। English grammar तो वही होगा दोस्तों जो इंग्लिश बोलना, पढ़ना और लिखना सिखाता है। आज हम हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम से इसको सीखने का कोशिश करेंगे। बाय the way, अगर किसी कोई ऐसा चीज़ होगा जो छूट जाए, आप लोग कमेंट करना ताकि हम उसको कवर करने का कोशिश करेंगे। दोस्तों क्या होता है कि कभी-कभी आप लोग देखिएगा कि कोई सेंटेंस लिखा रहता है, देखने में वो बिल्कुल आप लोगों को सही लगेगा कि यह बहुत ही राइट है, लेकिन वो चीज़ क्या होता है, गलत होता है। जैसे आप लोग यहाँ पर ये वाला सेंटेंस देख सकते हो, Ravi and Tom go to college. क्या यह सेंटेंस सही है? नहीं दोस्तों, ये सेंटेंस बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि नाम का जो पहला अक्षर होता है वह कैपिटल लेटर से होता है, तो यहाँ पर क्या है, स्मॉल लेटर है, ताकि ये चीज़ क्या हो गया, गलत हो गया, और इसको हम सही करके यहाँ पर लिख दिए हैं। तो देखिए what is English grammar, English grammar क्या होता है, तो which teaches us to read, write and speak correctly are called English grammar. इसमें आप लोग चाहेंगे तो इंग्लिश को जोड़ सकते हैं, नहीं चाहेंगे तो कोई बात नहीं, क्योंकि हम इंग्लिश में बोल रहे हैं तो ये ऑटोमेटिकली हम लोग समझते हैं कि इंग्लिश इसमें ऐड है ही। तो which teaches us how, how to read, write and speak English correctly are called English grammar. जो हमें शुद्ध शुद्ध इंग्लिश बोलना, पढ़ना और लिखाना सिखाता है उसे ही क्या कहते हैं, English grammar कहते हैं। एग्जाम्पल देख लीजिए, ये चीज़ हम पहले नहीं जानते थे, जब तक English grammar को से हम लोग परिचित नहीं थे, इंट्रोड्यूस नहीं थे, तब तक ये सेंटेंस क्या था, सही था। लेकिन जैसे ही हम English grammar से परखे, English grammar को समझे, तभी हम इस चीज़ को क्या कर दिए, गलत कर दिए। क्यों गलत कर दिया? क्योंकि यहाँ पर कैपिटल लेटर नहीं है, ये स्मॉल लेटर है, और हम जानते हैं कि नाम का सबसे पहला अक्षर क्या होता है, कैपिटल लेटर से शुरू होता है। तो Ravi and Tom go to college, इसको हमने सही कर लिया। दोस्तों आप लोग देखते होंगे कि वर्ड सिस्टम आते हैं, इसके बाद लेटर सिस्टम, पहले तो लेटर आता है, इसके बाद वर्ड आता है, फिर सेंटेंस आता है, इसके बाद क्या आता है, पैराग्राफ आता है। जो ऐसे लिखा रहता है उसको क्या कहते हैं, पैराग्राफ आता है। इसके बाद क्या आता है, चिन्ह आता है, जैसे कोई चिन्ह, साइन, ये सब चीज आते हैं। तो इन सब चीजों के कारण क्या किया गया कि English grammar को पांच भागों में बांट दिया गया। तो वही आप पढ़ेंगे, how many kinds of English grammar. तो क्या आंसर लिखेंगे, there are five kinds of English grammar. कौन कौन से हैं, तो ऑर्थोग्राफी, जिसका हिंदी क्या होगा, वर्ण विचार। दूसरा इटीमोलॉजी, जिसका हिंदी क्या होगा? तो शब्द विचार। तीसरा सिंटैक्स, जिसका हिंदी क्या होगा? वाक विचार। चौथा प्रोसोडी, जिसका हिंदी क्या होगा? छंद विचार। और पांचवा क्या? पंक्चुएशन, जिसका हिंदी होगा चिन्ह विचार। अब जो हम लोग देखेंगे वो थोड़ा नोट्स के तरह से देखेंगे कि ऑर्थोग्राफी में क्या आता है, एटिमोलॉजी में क्या आता है, सिंटैक्स का यूज क्या होता है, प्रोसोडी क्यों होता है, पंक्चुएशन क्यों होता है। दोस्तों हम जानते हैं कि आप लोग यहाँ से एक दिन में आप लोग इंग्लिश बोलना नहीं सीख जाइएगा, लेकिन आप लोग अगर रेगुलर क्लास कर रहे हो हमारे यूट्यूब चैनल abhi verma से, तो आप लोगों को इतना मैं भरोसा दिला देता हूँ कि आप लोग एक अच्छा इंग्लिश जानने लगोगे, आप लोग इंग्लिश समझने लगोगे। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो अभी दबा के एक लाइक कर दो, और चैनल पर नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरह के बहुत सारे सब्जेक्ट्स मिलते हैं जो कि आप लोगों को पूरा यूट्यूब चैनल पर कहीं देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों नोट्स के लिए आप लोगों को टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम में क्या होता है कि वहाँ पर नोट्स आप लोग को बना बनाए मिलता है, जिससे आप लोगों को बनाना नहीं पड़ता है। अब देखो क्या होता है कि नोट, इसको नोट करके लिख लेना कि ऑर्थोग्राफी के अंतर्गत क्या आता है, लेटर सिस्टम आते हैं। ऑर्थोग्राफी के अंतर्गत क्या आते हैं, लेटर सिस्टम आते हैं, क्योंकि ऑर्थोग्राफी का हिंदी होता है वर्ण विचार, मतलब वर्णों के बारे में जो विचार किया जाता है। अब ऑर्थोग्राफी का भी डिफिनेशन आप लोगों को बताएंगे आगे, आप लोग वीडियो में बने रहिए, आप लोगों को कल इस चीज़ को हम पढ़ाएंगे। अभी इटीमोलॉजी में क्या आता है तो वर्ड सिस्टम आते हैं, सिंटैक्स में क्या आते हैं तो सेंटेंस सिस्टम आते हैं, और प्रोसोडी में क्या आते हैं तो पैराग्राफ ऑफ पोएम्स आते हैं, और पंक्चुएशन के अंतर्गत मार्क्स सिस्टम आते हैं। मार्क्स से क्या तात्पर्य है, चिन्ह। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया कि English grammar को पांच भागों में बांटा गया और किसके अंतर्गत क्या आता है। तो इन सारे चीज़ों को आप लोगों ने देख लिया, समझ लिया, और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो अभी लाइक कर दो, इसके बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और दोस्तों आपके घर में चाहे कोई भी हो, बच्चा हो या फिर कोई भी हो जो इंग्लिश को बहुत कम जानता हो, उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करना, ताकि क्या होगा कि चैनल पर व्यूज आएंगे, सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे, मज़ा आएगा, पढ़ाने में भी मज़ा आएगा, पढ़ने में भी मज़ा आएगा। और आप लोग तो हमको पहचानते ही हैं, पढ़ाने का स्टाइल कुछ अजूबा है हमारा। तो thank you दोस्तों, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।